Assalamu alaikum, how are you student? I hope you will be fine. तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है आ पार्टिंग। तो ये जो शॉर्ट प्ले है ये लिखा गया है Gordon Bottomley की जानिब से। तो ये एक बहुत अहम टॉपिक है कि ये प्ले पंजाब यूनिवर्सिटी के जो इंग्लिश लिटरेचर है उसके ये सिलेबस का हिस्सा है। तो दोस्तों, आज हम इसकी समरी के बारे में डिटेल से गुफ्तगू करेंगे। तो ये एक मुख्तसर सा प्ले है, ठीक है जी, लेकिन इसमें एक बहुत ज़्यादा एक मीनिंग छुपे हुए हैं। तो आओ बगैर टाइम वेस्ट किए चलते हैं हम अपने टॉपिक की जानिब। A play of compulsions both inner and outer, ठीक है जी, अंदरूनी और बैरूनी दोनों तरफ से ज़बरदस्ती का खेल, ठीक है जी, कि ये जो खेल है, ये प्ले है, ये लिखा गया है दरअसल इंसान की पर्सनल और इम्पर्सनल जो इंसान की राय होती हैं, ख्वाहिशात होती हैं, इनके बारे में, ठीक है जी, कि कि लाइफ के अंदर इंसान को ऐसे वाक़यात का सामना करना पड़ता है कि जो इंसान के लिए काबिल कबूल नहीं होते, मगर उसको मजबूरी की हालत में उनको कबूल करना पड़ता है, ठीक है। तो अब इधर जो सबसे पहली ही लाइन है, a play of compulsions both inner and outer, कि ये एक हमारी अक्सर हमारी जो मजबूरी होती है वो इनर होती है। इनर मजबूरी में क्या है कि हमारी अंदर की जो कुछ ज़रूरियात हैं, ठीक है जी, आप किसी किस्म की भी लगा कह सकते हैं, कुछ सेक्सुअल कह सकते हैं, बुक से रिलेटेड कह सकते हैं, किसी भी किस्म की, आउटर आउटर भी किसी भी किस्म की हो सकती हैं कि अब इनर को ही पूरी करने के लिए हम आउटर जो फंक्शंस हैं वो जो प्ले करते हैं, उनका जो जो किरदार अदा करते हैं, ठीक है जी। तो आगे है जी, a parting holds the theme of departure. तो जो इसका जो मेन थीम है, इसका जो मेन मौजू है वो है जी कि रवानगी, ठीक है जी, जुदाई, कि जिस तरह से जी कि a parting holds the theme of departure, के जो ए आ पार्टिंग है ये डिपार्चर यानी कि रवानगी के मौजू को बरकरार रखता है, ठीक है, या बयान करता है।
The departure is a permanent departure. तो ये जो रवानगी है, ये क्या रवानगी है? ये मुसलसल रवानगी है, परमानेंट डिपार्चर है। किसका? माँ और बेटी का, मिस जूलियट का और उसकी माँ की। ये जो रवानगी है, इनमें जो जुदाई है वो मुसलसल है। The old woman mother of Miss Juliet has no name in the play. तो जो बूढ़ी औरत है इस प्ले के अंदर, जो कि मिस जूलियट की माँ है, उसका इस प्ले के अंदर नाम नहीं बयान किया गया, उसका नाम मेंशन नहीं किया गया। ठीक है, उसको कैसे यूज़ किया गया है उसका हवाला दिया गया है ओल्ड वुमेन और मदर कहकर। Juliet can neither leave nor can stay. तो इस जुमले में वो कह रहे हैं कि जो जूलियट है वो इस पोजीशन में है, इस कैफियत में है कि वो ना ही तो छोड़ सकती है और ना ही रुक सकती है। ठीक है जी, तो ना ही वो अपनी माँ को पीछे अकेली छोड़ना चाहती है और ना ही रुकना चाहती है। Her mother is no more an energetic early riser. तो क्या उसकी जो माँ है वो अब मज़ीद इतनी तवानी नहीं है कि वो जल्दी उठ सके, कि अब वो सुबह को जल्दी उठने वाली नहीं है। मिसाल है कि जैसे ओल्ड बूढ़ी एज के अंदर जो लोग होते हैं वो क्या एक बार वो जब सो जाते हैं या आराम करने के लिए मंजी के ऊपर, बेड के ऊपर, कुर्सी के ऊपर बैठते हैं, तो जब उन्हें उठने के लिए कहा जाता है तो कहेंगे यार रुक जाओ, बस थोड़ी देर रुक जाओ, रुक जाओ। क्या कि उनमें इतनी कुव्वत जल्दी डेवलप नहीं होती दोबारा कि वो जल्दी से उठ सकें, कि इस कंडीशन में है उस वक्त उसकी माँ। इवन थो, यहाँ तक कि अगरचे she tries to rise early, यहाँ तक कि वो जल्दी उठने की कोशिश भी करती है। She has to sleep once more, कि उसको एक बार मज़ीद सोना पड़ता है। To let the time slip away, कि वक्त फिसल जाए, जल्दी से गुजर जाए। ठीक है जी, कि she has to sleep once more to let the time slip away, कि वो जब सोई होती है तो उसकी आँख खुलती है मगर वो फिर जो है वो आंखें बंद कर लेती हैं या बिस्तर में ही लेटी रहती है कि टाइम गुज़र ही जाए तो अच्छा है। And let the sun rise high, और वो ये चाहती है कि सूरज जो है वो ज़्यादा यानी कि निकल जाए, क्योंकि वो ये चाहती है कि टाइम गुज़रे। आज हमारे माशरे के अंदर जो लोग हैं जो बुढ़ापे की उम्र में पहुंच जाते हैं तो वो क्या कहते हैं कि यार हमें जल्दी मौत आ जाए, क्योंकि वो अपनी ज़िंदगी से इस कदर थक जाते हैं कि वो ये चाहते हैं कि उनकी ज़िंदगी का जो भी टाइम हो वो जल्दी जल्दी गुजर जाए। Death is the usual acceptance of life's loneliness. ठीक है जी, स्टोइसिज्म ऑन रेजिलेंस। तो यहाँ कह रहा है कि ये ज़िंदगी की तन्हाई की आम कबूलियत है।
ठीक है जी। स्टोइसिज्म है ऑन रेजिलेंस कि इंसान को आखिरकार पलटना पड़ता है, जाना पड़ता है, चाहे वो खुशी में हो, चाहे वो गम में हो। कि इंसान को आखिरकार जाना पड़ता है, जुदाई सहनी पड़ती है। आज हम माएँ जो होती हैं वो अपनी बेटियों को बहुत प्यार से पालती हैं, लाड से पालती हैं, आखिरकार तो उनकी शादी करनी ही होती है, चाहे जो भी हो। क्या है कि यही कि आखिरकार एक्सेप्टेंस यानी कि कबूलियत को एक्सेप्ट करना पड़ता है, उस जो भी हालात होते हैं उनको कबूल करना पड़ता है। Maybe it is fatalism of some other way of life कि हो सकता है कि ज़िंदगी के कुछ दूसरे रास्तों की ये तकदीर है कि यानी कि फैटालिज्म का मतलब ये होता है कि जिसके अंदर इंसान की मर्ज़ी शामिल ना हो, कि इंसान के जो जो अमल इंसान करता है, जो हालात उसको फेस वो करने पड़ते हैं उसको, वो पहले से जो है वो फिक्स होते हैं, प्री डिटरमाइंड होते हैं वो, कि इंसान के अख्तियार में नहीं होते वो। That old men and women are left alone toward the end of their lives के जो बूढ़े मर्द और बूढ़ी औरतें होती हैं उनको उनकी जो आखिर की ज़िंदगी होती है उनकी तरफ उनको क्या होता है कि तन्हा ही रहना पड़ता है, कि वो तन्हा ही रह जाते हैं। दी लोनलीनेस उनकी तन्हाई, loss of vitality gnaw at their souls कि उनकी जो रूह होती है उनके ऊपर क्या होता है कि उनकी जो ताकत है वो ख़त्म हो जाती है। क्यों ख़त्म हो जाती है? कि तन्हाई की वजह से। जैसे कि बुढ़ापे के अंदर जो वालदैन होते हैं उनकी ये ख्वाहिश होती है कि उनकी औलाद उनकी आंखों के सामने रहे, वो उनके साथ बातचीत करते रहें। क्यों? क्योंकि वो इस चीज़ के आदी हो चुके होते हैं, उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी उनकी परवरिश के ऊपर ही लगा दी होती है, ख़र्च कर दी होती है। तो जब वो उनको नहीं बुलाते तो वो क्या होता है, वो मायूस हो जाते हैं, तो वो ख़त्म हो जाते हैं। The tethers of human relation are both strong and weak के जो इंसानों के जो ताल्लुकात का जो रिश्ता है, नाता है, टीथर्स यानी कि नाते तल्लक, ठीक है जी, वो क्या हैं, वो दोनों हैं, ताकतवर भी कमज़ोर भी। कि इंसान के जो रिश्ते हैं वो दोनों तरफ से हैं, कमज़ोर भी हैं और ताकतवर भी हैं।
कि जब तक वो किसी के साथ अच्छा चल रहा है रिश्ता तो चल रहा है, अगर टूटने पड़ा है तो एक छोटी सी बात पर ही टूट जाता है। जूलियट फील्स, जूलियट महसूस करती है her tether strong with her mother, कि वो ये महसूस करती है कि जो उसका उसकी माँ के साथ रिश्ता है वो मजबूत है। She does not want to go to her lover, कि वो अपने महबूब के पास नहीं जाना चाहती। Who did not call for so long, कि जिसने उसको बहुत ही अरसे से कॉल नहीं की, ना बुलाया है। She wished, वो ख्वाहिश रखती थी, he could fetch हर, कि वो उसे लेने खुद आए। बट did not अल्थो, लेकिन ऐसा अगरचे ऐसा नहीं हुआ। She knows, अब वो जानती है about the exactness of the chiming on the hill top of Edinburgh Castle, के एडिनबर्ग का जो महल है, महल के पहाड़ी के टॉप के ऊपर के जो एस टी मार्गरेट का जो क्लॉक की जो जो रफ्तार है, जो हम आहंगी है, उसकी जो हकीकत के बारे में वो जानती है। ठीक है जी, कि चिमनिंग के उसकी हम आहंगी के जो वक्त है उसकी रफ्तार नहीं, वो घड़ियाल नहीं रुकेगा, वक्त नहीं रुकेगा, वो उसके बारे में जानती है। और साथ में आगे वो क्या करते, येट अब लेकिन अभी तक बिगन्स कलेक्टिंग आउटसाइड क्लोथ्स, कि वो जो बाहर के कपड़े हैं उनको भी इकट्ठे करती है, शोइंग दिखाते हुए that she is staying, कि वो रुक रही है, not going to her far off lover, कि वो अपने दूर वाला जो लवर है उसके पास नहीं जाती जा रही। तो आगे है जूलियट्स इमेजाइनिंग हर सेल्फ, के जो जूलियट के जो अपने जो तख़य्युलात हैं उसके साथ क्या करते हैं, क्या उसको दिखाते हैं एज अ ब्राइड, के जो अपने ही तसव्वुरात के साथ वो अपने आप को दुल्हन बनाती हैं। Her wearing colourful rustling clothes amidst perfumed roses compel her from inside to leave for good, कि वो क्या कह कर सोचती है कि जो कि उसने क्या किया हुआ है कि उसने जो जो फूलों की खुशबू के दरमियान उसने जो रंगीन जो फूलों वाले कपड़े हैं वो पहने हुए हैं, और वो क्या चाहती है कि वो अच्छाई के लिए क्या चाहती है कि वो अच्छाई के लिए कह के रवाना हो जाए, छोड़ दे, लेकिन वो अंदर से यही उसकी ख्वाहिश है। कंपेल मजबूर है her from inside to leave for good, कि वो अंदर से मजबूर है अपने दिल दिल उस यानी कि इस फ़िक्रे में कहा जा कहने की कोशिश कर रहे हैं कि वो अपने ख़यालात के साथ।
अपने आप को एक ब्राइड बनाती है, दुल्हन की तसव्वुर करती है। उसने के कपड़े पहने हुए हैं रंगीन फूलों वाले, कि उसके इर्द गिर्द क्या है वो खुशबू है, परफ्यूम है फूलों की। अंदर से वो ये ख़यालात हैं, अंदर उसका बिल्कुल कर रहा है कि मैं अपने महबूब के साथ जाऊं और उसकी दुल्हन बन जाऊं और जो अपनी जो नेक्स्ट लाइफ उसको शुरू करूं। बट लेकिन how will her old mother look after herself being a poor and decrepit woman. लेकिन बाहर से उसका क्या है, लेकिन जो उसकी अंदरूनी जो कंडीशन है वो उसको मजबूर कर रही है कि वो जाए, लेकिन अंदर से उसकी क्या कंडीशन है कि how will, कि कैसे उसकी जो बूढ़ी माँ है वो अपनी ख्याल कैसे रखेगी कि जो क्या है, जो एक a poor and decrepit woman है, जो एक कमज़ोर और बावसफ़ ज़ईफ़ किस किस्म की औरत है, ठीक है, कि वो अपना ख़ुद का ख्याल कैसे रखेगी, ठीक है जी। तो how will she earn her livelihood to make her both ends meet, कि वो कैसे पैसे कमाएगी, अपनी रोज़ी रोटी कमाएगी अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए, ठीक है जी। Ends meet, both ends meet के अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए। इन that as, इस उम्र में जूलियट नोज, जूलियट जानती है दैट के old persons can not even properly change their dresses, के बूढ़े लोग इस उम्र में अपने जो कपड़े होते हैं उनको भी मुनासिब तौर पर चेंज नहीं कर सकते, तब्दील नहीं कर सकते। Mothers always trying to change clothes in a separate room, के माँ हमेशा से कोशिश करती है कि अपने कपड़े वो एक अलग कमरे में तब्दील करे। Was an effort to hide her private malady, के ये उसकी एक कोशिश थी कि जो उसकी जो एक प्राइवेट जो मर्ज़ है उसको छुपा सके। और that she wanted to hide her sluggishness, laziness and her inability to change as Juliet could change her clothes, कि वो क्या करती है कि वो छुपाती है अपनी काहली को, छुपाती है अपनी सुस्ती को और अपनी जो उसकी जो अंदरूनी जो नाकाबिलियत है, उसकी जो अंदरी अंदरूनी जो बीमारियां हैं उसको वो छुपाती हैं। जैसे कि लेकिन क्यों आगे के as Juliet could change her clothes, कि जैसे कि जूलियट चेंज कर, जूलियट जो है, जूलियट है वो जैसे अपने कपड़े चेंज कर सकती है उसकी माँ वैसे नहीं कर सकती, क्योंकि उसकी माँ अपनी जो खामियां हैं, अपनी जो उम्र की जो उसकी जो मुसीबतें हैं, जो प्रॉब्लम्स हैं उसको छुपाती है, इसलिए वो अलग कमरे में अपने कपड़े बदलती हैं। A pair of mother and daughter living aloof, के एक माँ और बेटी का जो जोड़ी है वो क्या है कि वो अलग होने जा रही है।
Can hardly ward off their loneliness कि वो मुश्किल से ही जो अलग होंगे, वो मुश्किल से ही इस जुदाई को सहेंगे। What will happen if they segregate तो क्या होगा कि अगर वो अलग हो जाते हैं? The mother says माँ कहती है Fate is sometimes fate is sometimes one thing के जो किस्मत है वो एक वक्त में कुछ होती है समटाइम्स अनदर और एक वक्त में कुछ और, यानी कि एक वक्त में किस्मत का एक रंग होता है और दूसरे वक्त में दूसरा। एक वक्त में वो खुशी देती है और दूसरे वक्त में गम देती है। We do not settle it तो अगर हम इसके, इसको सेटल नहीं करते, इसके साथ अपनी तब्दीली नहीं करते, अपने जहन को चेंज नहीं करते but but when we will मगर जब हम करेंगे we have the gift to recognize its presence तो हम क्या करेंगे कि हम इसकी मौजूदगी को मौजूदगी को समझ जाएंगे कि रिकॉग्नाइज it's presence कि जो इसकी मौजूदगी होगी, जो उसका फ़ायदा होगा, हम उसको समझ जाएंगे कि जैसे कि उसकी माँ है, वो पीछे अकेली रह जाएगी, ठीक है जी, तो वो क्या है कि वो उसको समझ जाएगी, उसको बर्दाश्त कर लेगी, उसको मैनेज कर लेगी कि उसने अब ऐसे ही रहना है। और जो बेटी है वो चली जाएगी, उसकी शादी हो जाएगी, उसकी लाइफ चेंज हो जाएगी, उसके अंदर तब्दीलियाँ आ जाएंगी, तो क्या होगा कि वो भी उसे समझ जाएगी, यानी कि कि वो आखिरकार अपनी ही लाइफ में मगन हो जाएगी, बिज़ी मसरूफ़ हो जाएगी और वो अपनी माँ की जो उसकी प्रॉब्लम्स होंगी उन्हें वो भूल जाएगी। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी समरी, मुझे उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अल्लाह हाफिज़।